हेलो दोस्तों, पर्सनल फाइनेंस में health insurance के बारे में बात करना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है आज के समय में। बहुत ज्यादा आज health insurance पर हम देख पा रहे हैं कि अवेयरनेस नहीं है, इसको लोग अपने ऊपर एक खर्चा ही मान रहे हैं, लेकिन ये खर्चा नहीं है, ये अपने ऊपर किया गया जाने वाला एक इन्वेस्टमेंट है। और आज हम हमारे चैनल में देखते हैं तो बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जिनकी उम्र 25 साल, 30 साल, 35 साल तक है। आप भी क्या उसी एज ग्रुप में है, ये 25 साल से 40 साल के एज ग्रुप में? तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये क्यों health insurance आपके लिए जल्दी से जल्दी लेना जरूरी है, उसके बारे में हम आपको बताएँगे। दोस्तों यहाँ पर एक चीज ध्यान देना बहुत जरूरी है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, 40 से 41 होगी, 42 होगी, फिर धीरे धीरे 50, 55, तो उम्र जैसे जैसे बढ़ेगी बहुत ही मुश्किल होता जाएगा health insurance लेना। अगर आपको आज अपने पेरेंट्स का health insurance लेना है तो बहुत ही मुश्किल रहेगा उनको health insurance मिलना। लेकिन आपकी उम्र कम है, 25 साल, 30 साल, 35 साल की अगर आपकी उम्र है तो आपके लिए पॉलिसी मिलना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा और आपको जो प्रीमियम भी जो देना पड़ेगा, यानी ये जो health insurance आप पॉलिसी ले रहे हो उसके अगेंस्ट में जो आप जो भी प्रीमियम पे करेंगे साल भर में, तो वो बहुत ही कम पे करना पड़ेगा। तो कोई भी ऐसी इमरजेंसी होती है, कॉन्टिजेंसी होती है, तो आपको अपने जो सेविंग अकाउंट है या फिक्स डिपॉजिट है उसको नहीं तोड़ना पड़ेगा, या फिर पैसा कहीं से उधार मांगने की फ्रेंड्स से, रिलेटिव्स से वो जरूरत नहीं पड़ेगी। इसकी संभावना कम रहती है कम उम्र में, लेकिन अगर कुछ ऐसा होता है तो आपको किसी पर भी निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। तो ये एक तरीके से आपका आपके ऊपर इन्वेस्टमेंट तो हुआ ही दोस्तों। आपको वेटिंग पीरियड का बेनिफिट मिलेगा, ये एक सेकंड पॉइंट है। टेक्निकली ये बेनिफिट नहीं है। देखिए ये 30 दिन से 4 साल तक भी हो सकता है। अब ये क्या होता है वेटिंग पीरियड, समझने की कोशिश करते हैं कि ये वो पीरियड होता है कि आपको पॉलिसी तो मिल चुकी है, लेकिन आप उस पॉलिसी को यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ आप 30 दिन देख रहे हैं तो पॉलिसी मिलने के 30 दिन तक आपको कुछ भी होता है तो आप उसको क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो जब आपकी उम्र कम है, 25 साल 30 साल ये उम्र है, तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको हॉस्पिटलाइजेशन या फिर कोई भी कॉन्टिजेंसी है वो आपको नहीं होगी। तो वेटिंग पीरियड जो है उसका जो भी बेनिफिट है वो आपको मिलेगा ही, क्योंकि आपको बहुत ज्यादा चांसेस है कि ऐसा कुछ ऐसी इवेंट नहीं होगी। लेकिन सपोज आपके पेरेंट्स हैं, उनकी उम्र 60 साल है, 65 साल है और ज्यादा बड़ा वेटिंग पीरियड है, 2 साल का है या 1 साल का है, तो यहाँ एजम्पशन ये रहेगा कि बहुत ज्यादा लंबा वेटिंग पीरियड होने वाला है, तो कुछ भी बीच में होता है, पॉलिसी भले ही चालू हो लेकिन आपको या आपके जो, जो पेरेंट्स हैं उनको वो फायदा नहीं मिलेगा। तो आपका एज यंग एज है तो उसका फायदा आप जरूर लीजिए, क्योंकि इमरजेंसी के चांसेस यंग एज में कम रहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेडिकल चेकअप। देखिए 40 या उससे ऊपर अगर आप पॉलिसी लेने जाते हैं तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि जो कंपनियाँ हैं इंसिस्ट करेंगे कि आपकी एक मेडिकल चेकअप होनी चाहिए। हो सकता है कि मेडिकल चेकअप के लिए कंपनी बाद में पैसा रीइंबर्स कर दे, लेकिन आपको अस्पताल में जाना पड़ेगा तो उसके लिए एक दिन के लिए तो समझ लीजिए आपकी पूरे दिन टेस्ट होगी, तो ये भी एक मेंटल स्टिग्मा रहता है कि हॉस्पिटल में जाएँगे, अलग-अलग तरह की हमारी चेकिंग होने वाली है, चेकअप होने वाला है, तो ये एक थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है बहुत सारे कस्टमर्स लोगों के लिए। तो आपकी जैसे एज ज्यादा होगी और थोड़े बहुत रिस्क फैक्टर्स होंगे, तो अगर हॉस्पिटल में मेडिकल चेकअप का अगर झंझट नहीं करना है तो ज्यादा जल्दी अगर आप कर लेते हैं कम उम्र में 25, 30, 35 जो भी है, तो आपको मेडिकल चेकअप की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और प्रीमियम जो है वो तो कम रहेगा ही और सम इंश्योर्ड भी जो है आपको ज्यादा मिलेगा। और देखिए 40-45 साल में मेडिकल चेकअप तो आपको होगा ही, और कुछ 2-3 बीमारियाँ भी अगर निकल जाती है तो फिर सम इंश्योर्ड भी आपको ज्यादा देना पड़ सकता है। तो ये चीज को आप ध्यान में रखें। पॉइंट एक ही है, जितनी कम उम्र हो और आप जल्दी से जल्दी Medical insurance जरूर ले लें। कम उम्र में अगर आप Medical insurance लेते हैं तो उसका फायदा ये भी है कि आपको ये अपर एज सीलिंग या मेडिकल टेस्ट जो हमने थोड़ी देर पहले बताया, इसके बारे में चिंता नहीं करनी है। बहुत जगह में ऐसा भी होता है कुछ-कुछ पॉलिसीज, पॉलिसीज में कि आपको पॉलिसी मिल गई, आपकी उम्र ज्यादा है, पॉलिसी मिल गई, लेकिन वो पॉलिसी कवर करेगी सिर्फ समझ लीजिए 60 साल तक या 65 साल तक। एक अपर एज की एक सीलिंग होती है, अलग-अलग पॉलिसियाँ होती हैं और मेडिकल टेस्ट वो होंगे वो तो अलग होंगे ही, लेकिन यंग एज में वो सब चिंता है नहीं और आपको लंबे समय तक यानी कि लाइफ लॉन्ग तक भी आप रिन्यूएबल, रिन्यूअल कर सकते हैं। ये एक एडवांटेज है ही। और चूँकि ये पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, ये भी आपको बता दूँ, टैक्स एडवांटेज भी आपको मिलता है अगर आप मेडिकल पॉलिसी लेते हैं तो। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज है, नो claim bonus. ये देखिए अंडरलाइन मैं कर रहा हूँ, यानी कि क्लेम फ्री ईयर है, मतलब आपने प्रीमियम दिया और एक साल में आपने कोई भी क्लेम नहीं किया, ठीक है। आपको जो टैक्स बेनिफिट मिलना था वो तो आपको मिला ही, प्रीमियम भी आपका जो देना था वो आपने दिया, लेकिन नो claim bonus में क्या होता है कि कंपनी एक तरीके से आपको रिवॉर्ड भी करेगी। मतलब आपको हो सकता है अगले साल जो आपका सम इंश्योर्ड है, सम इंश्योर्ड समझ लीजिए 5 लाख का है, तो अगले साल हो सकता है अलग-अलग पॉलिसी के अलग-अलग टर्म्स एंड कंडीशन रहते हैं, सम इंश्योर्ड अगले साल हो सकता है बढ़ जाए, 5 लाख है तो 5.5 लाख या 6 लाख हो जाए, ये जस्ट मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं।
या फिर ऐसा भी हो सकता है कि अगले साल आपको जो भी आपका इंश्योरेंस प्रीमियम देना हो तो उसमें एक अच्छी खासी रिबेट मिल जाए, यानी आपको थोड़ा सा कम पैसा देना पड़े। तो ओवर लॉन्ग टर्म आपके लिए ये एक एडवांटेज हो जाएगा। अगर आपने पाँच छह साल अगर आपने इसका कोई भी क्लेम फ्री ईयर ही अगर आपके रहे हैं तो आपका सम इंश्योर्ड अच्छा खासा बढ़ जाएगा। तो जब जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी तो आपका जो सम इंश्योर्ड है ऑलरेडी ज्यादा बढ़ जाएगा। तो ये एक एडवांटेज है। और दूसरा देखिए, आजकल पोर्टेबिलिटी भी होती है, मतलब एक इंश्योरेंस से आप दूसरी कंपनी में आप जा भी सकते हैं, तो पोर्टेबिलिटी भी है, तो वहां भी एक एडवांटेज है, तो उसमें भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उम्मीद है इस लर्निंग सीरीज से आपको बहुत कुछ आइडिया मिला होगा। बेसिक चीजें ही है health insurance को लेकर। दोस्तों आपको कोई भी प्रश्न हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिए। दोस्तों आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।